ना तो कोई यहाँ से जा सकता है और ना आ सकता है।
इस द्वीप की लगभग आधी आबादी संक्रमित है।
ये है सारेमा, एस्टोनिया का एक द्वीप। यहाँ लगभग तैंतीस हजार लोग रहते हैं। एक महीने पहले इटली के मिलान से एक टीम यहाँ वॉलीबॉल खेलने आई और अब ये द्वीप कोरोना हॉटस्पॉट बन गया है। हम वहाँ नहीं जा सकते, इसलिए द्वीप पर रहने वाले कुछ लोगों ने अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड करके बताया कि वो किस हाल में हैं।
सारेमा और कुरेसरे में स्थिति काफी गंभीर है। 20 अप्रैल तक हजार लोगों को हॉस्पिटल में भर्ती करना पड़ सकता है। हमारे हॉस्पिटल में सिर्फ एक बिस्तर हैं, जो इतने मरीजों के लिए काफी नहीं होंगे।
मामले इतने ज्यादा होने के कारण कुछ मरीजों को इलाज के लिए देश के मुख्य हिस्से में लाया जा रहा है। द्वीप के बाकी हिस्सों में लोग खुद को तेजी से हालात के मुताबिक ढाल रहे हैं। सुजैन राइनहोम इस आइलैंड पर बनने वाली चीजों को बेचने वाली संस्था के दफ्तर में काम करती थीं। अब वो घर-घर जाकर डिलीवरी कर रही हैं।
मेरे पीछे आप चीजों का जो ढेर देख रहे हैं, ये सब मुझे आज डिलीवर करना है। हम इस समय कुरेसेरे के एक इलाके में हैं जिसे हम सारेमा की राजधानी कहते हैं। मैं ग्राहकों के आने का इंतजार कर रही हूँ, फिर सामान यहाँ छोड़कर चली जाऊंगी ताकि उनसे संपर्क ना हो सके।
अनु वारेस इस द्वीप के क्राइसिस सेंटर में काम करती हैं। वो वीडियो कॉन्फ्रेंस में आगे उठाए जाने वाले कदमों पर चर्चा कर रही हैं। अनु बताती हैं कि पहले भी इस द्वीप पर बंदिशें लगी थीं।
सोवियत कब्जे के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है कि लोगों को यहाँ आने के लिए परमिट की जरूरत है, मगर इस बार हम अपनी मर्जी से अपने लोगों की सेहत के लिए ऐसा कर रहे हैं। ये बताना मुश्किल है कि कोरोना देश में कैसे आया। इटली की टीम के साथ दो वॉलीबॉल मैच हुए थे, जिन्हें देखने के लिए एक हजार से ज्यादा लोग एस्टोनिया के मुख्य भाग से यहाँ आए थे।
स्थानीय अधिकारियों का ये भी मानना है कि पिछले दिनों हुए शैंपेन फेस्टिवल के दौरान जुटी भीड़ के कारण भी संक्रमण तेजी से फैला होगा। लेकिन इस द्वीप के लोगों को उम्मीद है कि ये दौर भी बीत जाएगा।